kuldevi ki kripa प्राप्त करने हेतु आपको नॉर्थ वेस्ट दिशा में अपनी कुलदेवी के नाम से एक दीपक जलाना है। ओम दुम दुर्गाय नमः मंत्र का जाप करना है। जिन भाई बहनों को नहीं पता कि उनकी कुलदेवी कौन है, वो भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि नवरात्रि में कैसे आप अपनी कुलदेवी को प्रसन्न करें और किस प्रकार से आप अपनी kuldevi ki kripa अपने घर परिवार के ऊपर प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, नवरात्रि में माता दुर्गा की पूजा सभी करते हैं, अन्य लोग अन्य अन्य तरीके से भी माता की पूजा करते हैं, लेकिन आप किसी भी माता की या किसी भी देवी देवता की नवरात्रि में पूजा करें, इसके साथ अपनी कुलदेवी की पूजा भी करें, क्योंकि पितरों के साथ कुलदेवी देवता की कृपा परिवार के ऊपर होनी बहुत ही जरूरी है। जब तक कुलदेवी देवता की कृपा नहीं होती तब तक अन्य किसी इष्ट की कृपा भी किसी व्यक्ति के ऊपर नहीं हो पाती। तो सबसे पहले आप अपने पितरों को मनाएं, कुल देवी देवता को मनाएं और तब किसी देवी देवता की कृपा आपके ऊपर होती है। पितरों से संबंधित बहुत सारी वीडियो हमने पितृपक्ष में बनाई, जिन्हें आप lalit jyotish samadhan पर जाकर देख सकते हैं। अब करना क्या है kuldevi ki kripa प्राप्त करने के लिए आपको नवरात्रि में जब से आप ये वीडियो देखें पहले दिन से ही वैसे तो ये काम करना है, और कब जरूर करना है, रात्रि के समय यह काम जरूर करना है। दिन में भले ही आप करें या ना करें, लेकिन सूर्य अस्त के बाद ये काम आपको करना है। ऐसे भाई बहन जिन्हें ये नहीं पता कि उनकी कुलदेवी कौन है, ना पीछे से कोई उनके पूर्वजों को पता था कि उनकी कुलदेवी कौन है, और ना ही उन्हें अब कोई बताने वाला है कि उनकी कुलदेवी कौन है, तो उनको किस प्रकार से इस प्रक्रिया को करना है वो सुने। आप सभी को अपने घर की नॉर्थ वेस्ट दिशा में एक देसी घी का या तिल के तेल का दीपक जलाना है। अगर नॉर्थ वेस्ट में आपके घर में जगह नहीं है तो आप क्या करें, ईस्ट दिशा में, पूर्व दिशा में जलाएं। और अगर दोनों दिशा में आपके घर परिवार में कुछ ऐसा फर्नीचर रखा है या कोई चीज रखी है कि दोनों दिशा में आप दीपक नहीं जला सकते, तो ऐसे में आपको क्या करना है, जहां भी आपके घर का मंदिर स्थापित है वहां ये दीपक जलाइए। बेवजह के भ्रम मन में ना डालें। तीन दिशाएं मैंने बताई, इनमें से जो भी आपके घर में है उसमें दीपक जलाना है। दीपक जलाने के बाद आपको अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करनी है कि हमारे घर परिवार की जो भी कुलदेवी है, मैं उनके सामने नमस्कार करता हूं या करती हूं, और उनसे ये प्रार्थना करता हूं या करती हूं कि आने वाले नौ दिनों के अंदर आप हमें दर्शन दें।
अब अगर आप ऐसा करते हैं तो किसी ना किसी रूप में, किसी वीडियो के माध्यम से, किसी व्यक्ति के माध्यम से, स्वप्न के माध्यम से या साक्षात माता आपको दर्शन देंगी और इसमें आपको यह पता चल जाएगा कि कौन सी देवी की आपको पूजा करनी है। कोई मंत्र जाप नहीं करना, कुछ अलग से नहीं करना, बस आपको एक दीपक जलाना है। साथ में अगर आप अपने घर में व्रत रख रहे हैं तो कुछ ऐसा भोग रख दें जो सात्विक हो। जैसे आप ड्राई फ्रूट रख सकते हैं या आपके घर में जो खाना बनता है वो रख सकते हैं, और साथ में पानी जरूर रखें। ऐसा जरूर बोलें कि हे माता, हमें कोई भी पूजा विधान की विधि बहुत अच्छे से नहीं पता है, जितना मुझे पता है <coughs> मैं कर रहा हूं या कर रही हूं, और इतना कहकर आपको समर्पण कर देना है कि हे माता, मैं अपना और अपने परिवार का आपके सम्मुख समर्पण करता हूं या करती हूं। ऐसा कहकर समर्पण भाव से अपने घर की कुल देवी को मनाएं, पुकारें। ऐसा करने से मैं आपको आश्वासन देता हूं कि आपकी जो कुलदेवी है वो किसी ना किसी रूप में आपको जरूर दर्शन देंगी। ऐसे भाई बहन जिनको ये नहीं पता कि, जिनको ये पता है कि उनकी कुलदेवी कौन है, उन्हें क्या करना है वो मैं बताता हूं। इससे पहले मैं ये बता दूं कि हमारे यहां lalit jyotish samadhan पर क्या-क्या काम होते हैं। अगर आपको अपनी नेगेटिव या पॉजिटिव एनर्जी की चेकिंग करवानी है तो आप करवा सकते हैं। अपनी पितरों की स्थिति जानने हेतु, अगर आप साधक हैं तो आप किस लेवल पर पहुंच गए हैं ये जानने हेतु, अगर आप दिव्य दृष्टि के लिए मंत्र जाप करते हैं या कोई और काम कर रहे हैं, आपकी दिव्य दृष्टि की कितनी परतें साफ हो गई हैं यह जानने हेतु, और अगर आपको आपके कुल देवी देवता के बारे में कुछ भी नहीं पता तो आप अपना लेटेस्ट फोटो, नाम, एड्रेस और गोत्र भेजकर अपने कुल देवी देवता के बारे में हमारे यहाँ संपर्क करके जान सकते हैं। यह सभी सेवाएं सशुल्क हैं, पेड हैं, क्योंकि इसमें हमें भी समय देना पड़ता है और देखना पड़ता है कि कहाँ से कृपा रुकी हुई है। कुल देवी की कृपा रुकी है, पितरों की तरफ से कृपा रुकी हुई है, कोई भूल हो गई है, तो ये सब चीजें चेक करवाने के लिए आप हमारे यहाँ संपर्क कर सकते हैं। अब बात करते हैं ऐसे लोगों की जिन्हें पता है कि उनकी कुलदेवी कौन है। उन्हें दीपक तो उसी दिशा में जलाना है जहां मैंने बताया। अगर आप पहले से कोई मंत्र पढ़ते हैं तो अच्छी बात है, कोई मंत्र नहीं पता तो ये मंत्र मैं सबके लिए बता रहा हूं। इस मंत्र का आपको जाप करना है, ओम दुंग दुर्गाय नमः, ओम दुंग दुर्गाय नमः, इस मंत्र का जाप करना है और आपकी कुलदेवी मात्र इसी मंत्र से खिंची चली आएंगी और आपको निश्चित तौर पर दर्शन जरूर देंगी। अब जो भाई बहन जानते हैं कि उनकी कुलदेवी कौन है, वो अपने परिवार सहित इस इन Navratri में अपने कुलदेवी के दर्शन के लिए जरूर जाएं।
और उनसे ये प्रार्थना करके आएं कि हमारे परिवार के ऊपर आप अपनी कृपा जरूर बनाए रखें। और ऐसे भाई बहन जिन्हें ये नहीं पता कि उनकी कुलदेवी कौन है, वो ये संकल्प लगाएं कि हे माता, आप हमें दर्शन दें, आप कौन से क्षेत्र से हैं, किसी भी प्रकार से हमें यह समझाएं तो हम अपने परिवार सहित वहां पर ज़रूर आएंगे। ऐसे भाई बहन जो परिवार सहित ना जा सकें तो अकेले ज़रूर दर्शन करके आएं। इतना ज़रूर करें क्योंकि इतना करना ज़रूरी है। तो अगर आप इस प्रकार से करते हैं तो Navratri में आपकी जो कुलदेवी हैं निश्चित तौर पर आपके ऊपर कृपा करेंगी और जो भी आपकी समस्याएं चल रही हैं उनका समाधान करेंगी। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय श्री राम।